हेलो फ्रेंज मैं हो इस वक्ट फुकेट के आउपोर पियर पी और यहां से हम जाने वाले हैं एक एक आक्शन पैक्ट फुल डे क्रूज पर क्रूज में होगा केव एक्स्प्लोरिंग, कैनूइंग, पैडलिंग और साथ में वर्ल फेमस जेम्स बॉंड आईलेंड का एक टूर तूर पे जाने वाले बाकी सारे गैस आ गए हैं तो अब हम चलते हैं अपना टूर शुरू करने के लिए यह है हमारी आज की बोट जैसे की क्रूजर बोट या यहां पर बिग बोट भी कहा जाता है बोट पर कई तरह के स्नाक्स और बेवरेजिस रखे हुए हैं इस टूर में हमारा स्नाक्स, लंच, शामकी, चाय, कॉफी, लाइफ जैकेट, सब कुछ इंग्लूड एंग्लूड ह के बाद अब हम निकल पड़े हैं क्रूज करने पंगना बे में विच इस अलसो नोग अस दे क्रूजिंग पारदाइस अफ थाइलंड हमारा फर्स टॉप आ गया है जो है पनक आइलेंड पर एक बैट केव हमारी क्रूजर पोर्ट को यहीं पर एंकर कर दिया गया है और अब हम छोटी कनूज निकालके उसमें बैट के अंदर जाएंगे हर कनू में एक प्रोफेशनल पैडलर हमारे साथ है जो कनू को रो कर रह है स्टालेक्टाइट और स्टालेकमाइट जो लाइमस्टोन फॉमेशन है वो देखने में बहुत मजा आता है और जैसे जैसे अंदर जा रहे हैं केव में अंधेरा होते जा रहा है पानी में सब मर्जड इस केव की सीलिंग पर लटके हुए बैट्स को देखकर जितना हमें डर लगा उतना ही हम मेस्मिराइज हुए इस ब्यूटिफल चमकते हुए ग्रीन लगून को देखकर लाइमस्टोन फॉमेशन कहीं कहीं इतने बड़े हैं कि हमें कनू में पूरी तरह लेट के जाना पड़ रहा था वरना वो हमारे सिर्प पे तकरा जाते फिर हमारे कनू पैदलर ने हमें दिखाया ये नाच्रिली लाइमस्टोन फॉमेशन से बना हुआ एक बुद्धा शेप का रॉक ये देखकर मुझे हमारे जबलपूर की मार्बिल की पहाड़ियों की याद आई इसी तरह से हम अपने माउंटेंज में अपने इंडिया के शेप्स ढूंटे हैं जैसे वहां पर त्रिमूर्ती बनी हुई है और कई और चीज़े अपनी क्रूस बोट पर हम काफी जल्दी व रहा है यह है कैप्टेन की सीट और फिर हमने मास्ट पर जाके कुछ फोटोज खिचवाए अब आंकर वापस उठ रहा है और हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉप के तरह नेक्स्ट टॉप पर उतारते समय हमने देखा अपनी क्रूस बोट का इंजिन ये देखिए इस तरह का इंजिन रूम रहता है नेक्स्ट टॉप है हॉंग आइलेंड जहां हम फिर से एक बार एक सबमर्जड केव एक्सप्लोर करने जा रहे हैं इस बार हम केव में से होते हुए बाहर मैंग्रोव में निकल जाएंगे देख सकते हैं ये मैंग्रोव पूरी तरह से लाइम स्टोन फॉर्मेशन से घिरे हुए हैं इन तक पहुचना जा सकता है सिर्फ इस कनू के जरिए पर देख से वापस बोट पहुचने पर हमारे लिए एक संच्छूस लंच बुफे रेडी था जिसमें हमारा वेजटेरियन सेक्शन सेपरित था दा फूड वस वेरी टेस्टी और एक बहुत ब्यूटिफल व्यू के साथ मैंने आज का लंच एंजोई किया ताइम फर दे स्टार लोकेशन अफ दे जेम्स बॉन आइलेंड पर हम अपनी शिप से उतरके एक वुडन बोट में जा रहे हैं लेकिन क्योंकि ये 1974 की रॉजर मूर वाली जेम्स बॉन मुवी की फिल्मिंग लोकेशन है इसे जेम्स बॉन आइलेंड के नाम से ही जाना जाता है बॉन फैन्स के साथ मैं भी पहुँच गई अपनी फेवरिट मुवी के लोकेशन देखने जैसे ये आइकोनिक रॉक और ये वाली दिवार जहां पे मुवी में विलेंड का जो घर है उसकी एंट्री दिखाई गई है और ये केव जिसके अंदर विलेंड का वो सूपर गॉ अपने लेफ्ट साइड की स्टेर्स उपर चड़के चले जाए फिर सीरिया नीचे उत्रेंगी और आप पहुचेंगे एक बहुत सुन्दर जगह पे जहां से आपको अन आप्स्ट्रक्टिड व्यू मिलेगा इस रॉक का हमने मुवी का जो आइकॉनिक डूएल सीन है उसको रीक्रियेट किया अपने फोटोस में हमने खुद भी कई फोटोस किचवाई हमने दूसरों की भी बहुत सारी फोटोस कीच के दी इनको गुडबाई करते हुए अब हम वापस चलते हैं अपनी बोट पर सूपर कूल बॉब मारली नाम की बोट पर आपको जिस तरह से लोग चरते हुए दिखाई दे रहे हैं वुड़न बोट में वैसे ही चरना पड़ता है साइट से और अंदर भी कोई आयल नहीं बना है आपको बेंचिस के उपर से चलके जाना पड़ता है हमारे नेक्ट स्टॉप लावा आईलिन पर कनू हमने खुच चलाई जो कि बहुत ही इजी होता है लेकिन हमारी बोट से लावा आईलिन के बीच तक पहुचने में हमारी कनू खुच इस तरह से गई खेर उसका भी अपना ही मज़ा था और किसी तरह हम बीच पर पहुच गए बीच पर आके आपके पास फ्री टाइम है यू कन संबेद यू कन स्विम एक पूरा ग्रूप यहां पर बॉल से खेल रहा है हमने बीच को एक्स्प्लोर किया कि अप पीच पीच अ इस स्विम इस स्विम इस स्विम इस लिम इस लिम इसों चाहर गई पर काफी relaxing time spend करने के बाद आप time था वापस बोर्ट पर जाने का वापस जाते समय भी the struggle continued दूसरी कनूस को तककर मारने से बचाते हुए और उस सीधे रस्ते पर अपनी करनू को जलीवी की तरह गोल-गोल घुमाते हुए हम किसी तरह अपनी बोर्ट पर पहुँच गए और वापस जाकर it was coffee time on the sea Phuket वापस जाते समय तो हमारे tour guide James ने बिलकुल समाबान दिया टूर पे आने वाले सारे लोग अलग-अलग countries से आई हुए थे पर James ने इतने internationally popular songs बजाए जैसे माकर रेना, गंगनम स्टाइल जिनके steps iconic है और सबको मालूम है उसने सबको involved किया पूरी हमारे बोट एक party बोट बन चुकी थी दिन भर के इतने सारे special experiences जो थे जैसे canoeing, cave exploring, James Bond Island इसके बाद भी और एक partying experience बचा था इसके मुझे कोई idea नहीं थी इसने हमारे trip को और special and memorable बना लिया अंडवारी tours को मेरे तरफ से full recommendation है you will have a memorable tour with them मुझे जितना मज़ा आया यहां पर उतना ही आपको आज के video में भी आया होगा see you in the next video, bye